ओम नमः शिवाय। स्वागत है आप सभी का मेरे भक्ति भावना यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, आज मैं आपको दुर्गाष्टमी के बारे में जानकारी दे रहा हूँ। दुर्गाष्टमी के दिन आपको कुछ उपाय करने हैं। कई राशियाँ भी यदि भाग्यशाली हैं। इस दुर्गाष्टमी को बहुत ही अच्छा योग बन रहा है। दुर्गाष्टमी के दिन अगर आप ये उपाय करते हैं तो माता पार्वती आपकी हर मनोकामना पूरी करेंगी। महिलाओं को अखंड सौभाग्य प्राप्ति व पुत्र प्राप्ति का आशीर्वाद प्राप्त होगा। भोलेनाथ प्रसन्न होकर के मनवांछित फल प्रदान करेंगे। दोस्तों, यह दुर्गाष्टमी बहुत ही अच्छे योग में पड़ रही है। इस बार दो महायोग पड़ रहे हैं। अगर इस दिन भगवान शिव का अभिषेक आपने कर लिया तो आपकी मनोकामना बहुत जल्दी पूरी हो जाएगी। दुर्गाष्टमी के दिन सुबह स्नान करें। स्नान करने के बाद में सूर्यदेव को अर्घ देना है। उसके बाद में आपको गाय के दूध में आपको मिश्री डालनी है और थोड़ा सा गन्ने का रस भी लेकर के आना है और आग के जो पुष्प होते हैं वो ले लें, नहीं तो गुलाब के पुष्प ले लें और कनेर के पुष्प आपको ले लेने हैं। पाँच या सात कनेर के पुष्प ले लें और गुलाब के पुष्प ले लें और खीर का प्रसाद बना करके तैयार कर लें और श्रृंगार ले लेना थोड़ा सा और एक चुंदरी ले लेनी है, दीपक तैयार कर लेना है। भगवान शिव के सामने आपको जाना है। गाय के दूध से भगवान शिव का पहले अभिषेक करना है। ओम नमः शिवाय मंत्र का जाप करते हुए महाकाल भोलेनाथ का अभिषेक करेंगे। अभिषेक करने के बाद में आप भगवान को चंदन और भस्मी मिक्स करके लगानी है। उसके बाद पुष्प और चावल भगवान को चढ़ाएँगे और पुत्र की इच्छा के लिए गेहूँ के दाने आप साथ में चढ़ाएँ, धन की इच्छा के लिए चावल के दाने भगवान को समर्पित करें। खीर का प्रसाद भगवान को भोग लगाएँगे। खीर का प्रसाद भोग लगाने के बाद में माता पार्वती को श्रृंगार अर्पण करना है और उसके बाद माता पार्वती को चुंदरी उड़ा देनी है। बेलपत्र अगर आप लेके गए हैं तो ओम नमः शिवाय लिख करके बेलपत्र भगवान को समर्पित कर देना है। भस्मी का बड़ा महत्व होता है, जो भस्मी आप लगाएँगे उसमें से थोड़ी सी भस्मी आपको बाकी भस्मी में मिला करके और वापस लेकर के आनी है, उससे टीका लगाना प्रारंभ कर देना है। ये उपाय करना है, फिर दीपक जला देना भगवान के सामने। ओम नमः शिवाय मंत्र का जाप करना है, आपकी मनोकामना अवश्य पूरी होगी। पीपल वृक्ष के नीचे दीपक जला के परिक्रमा करें और पुष्प कनेर की गुलाब के पुष्प भगवान को चढ़ाएँ, माता पार्वती को भी पुष्प चढ़ाएँ। और पाँच या ग्यारह गुलाब के पुष्प माता दुर्गा को भी आपको चढ़ाने हैं। अगर किसी के शरीर में कोई परेशानी है तो रुद्राक्ष, पंचमुखी या चौदहमुखी रुद्राक्ष ला करके भगवान को समर्पित करें और उसके बाद में वो रुद्राक्ष आप धारण करें। इस दिन कई राशियाँ जो बेहद ही भाग्यशाली रहने वाली, मेष राशि, मिथुन राशि, कर्क राशि, सिंह राशि, आपकी कन्या राशि, उसके बाद में वृश्चिक राशि, धनु राशि, मकर राशि, कुंभ राशि, ये राशियाँ जो इस दिन बेहद ही भाग्यशाली रहने वाली हैं। इन राशियों का योग बहुत ही अच्छा है। तो इस दिन आपको ये उपाय करने हैं। साथ ही गौ माता का इस दिन पूजन ज़रूर करें। गौ माता को आप फल, रोटी, गुड़ खिला के ज़रूर आएँ। गौ माता आपकी हर मनोकामना पूरी करेंगे। ये उपाय करते समय आप अपनी इच्छा ज़रूर बोलेंगे। आपके मन में जो भी कामना है, आपकी प्रत्येक मनोकामना अवश्य पूरी होगी। बड़ा दिन है तो आपको ये उपाय ज़रूर करना है। थंबनेल पर मैंने डेट के बारे में जानकारी दे दी है। उसी तारीख को ये है दुर्गाष्टमी पड़ेगी। तो भगवान गणेश जी का भी इस दिन आप पूजन करें। जो भी आपके मन में कामना है वो प्रत्येक मनोकामना पूरी पुत्र धन प्राप्ति के योग बनेंगे। ओम नमः शिवाय।